स्वागत है आप सभी लोगों का। उम्मीद करता हूं कि आप सभी मस्त हो गए। चूंकि बारिश का मौसम है तो आप ऐसा नहीं कर रहे हो कि रात में वेब सीरीज देख रहे हैं और दिन में नींद एंजॉय कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे होगे क्योंकि एग्जाम भी काफ़ी पास आ गया होगा। तो जम के पढ़ाई करिए। इस वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं, एनालिसिस और सोल्यूशन करने वाले हैं हमारे एक्ट एंड रूल के टेस्ट सीरीज 14 का, जहां पे जीएमवीआर से क्वेश्चन पूछा गया था। आप कहोगे कि मैं झूठ बोल रहा हूं, बिल्कुल जीएमवीआर के क्वेश्चन नहीं थे, इसके अलावा भी काफ़ी सारे टॉपिक यहाँ पे इंक्लूड थे। एग्जैक्टली मेरा प्लान क्या था कि मैं आपको सरप्राइज करूंगा और जैसे ही टेस्ट खत्म होगा आप कहोगे कि सर आपने तो बोला था जीएमवीआर से क्वेश्चन पूछोगे, यहाँ पे आपने रोड सेफ्टी भी डाल दिया, यहाँ पे आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल भी डाल दिया, NGT भी डाल दिया, अथॉरिटी भी डाल दिया, जितने सारे टॉपिक होते हैं सारा डाल दिया। तो हमने तो ये तैयारी नहीं किया था, बट आपने मुझे सरप्राइज कर दिया कि आप इतने अच्छे मार्क्स ले आए और मैक्सिमम लोगों ने अच्छा किया है। ये देख के खुशी हुई कि आप पढ़ाई कर रहे हो, आपके पास अब कोई एक्सक्यूज़ नहीं बचा हुआ है और बिल्कुल होना भी ऐसा चाहिए। अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो तो आपके सारे टॉपिक इस टाइम पे, एटलीस्ट इस टाइम पे तो कवर होना चाहिए, रिवीजन दो तीन बार हो चुका होना चाहिए, क्योंकि कोई एक्सक्यूज़ नहीं है भैया टाइम का। कब से एग्जाम पोस्टपोन हो रहा है, अगर अभी भी कहोगे कि कुछ टॉपिक छूट गया है, नहीं पढ़ पाया हूँ, तो फिर समझ लो कि आप एक्सक्यूज़ बना रहे हो और खुद से झूठ बोल रहे हो। यहाँ पे मैं केयूर को हाईलाइट मतलब रेड किया हूँ। रेड इनको इसलिए किया हूँ कि अगर इनका सिलेक्शन नहीं होता है तो फिर तो भाई मुझे ही मानना पड़ेगा कि मुझे पढ़ाने नहीं आता है, जितनी मैंने एडवाइस दिया है सब बेकार है। क्योंकि केयूर को मैं देखता हूँ हर टेस्ट सीरीज में कंसिस्टेंसी के साथ ये अपीयर होते हैं और सारे टेस्ट सीरीज में इस, इस ये जो पेज है इस पर अपीयर होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपका सिलेक्शन होगा। भाई इज्जत आपके हाथ में है, सिलेक्शन ले लेना। बाकी बीपीएससी का चूंकि था नहीं, कुछ लोगों ने दिया है बट मैंने वहाँ पे मेंशन नहीं किया था, इसलिए शॉर्टलिस्ट नहीं कर पाया हूँ बीपीएससी के कितने लोग अपीयर हुए थे। और जो फीमेल कैंडिडेट हैं इनसे तो थोड़ी सी ज़्यादा उम्मीद थी, बट यहाँ पे आपके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे हैं। आपको ज़रूर सोचना है कि जो लोग टेस्ट सीरीज दे रहे हैं उनके मार्क्स क्यों अच्छे नहीं आ रहे हैं, और जो लोग टेस्ट सीरीज नहीं दे रहे हैं भाई उनको भी टेस्ट सीरीज देना चाहिए। अचानक से एग्जाम में अपीयर हो जाओगे, भगवान नहीं हो कि एग्जाम में प्रकट हो गए और सारे शस्त्र तैयार हैं छोड़ दोगे। भैया पहले शस्त्र को चेक कर लो कि बंदूक है तो उसमें जो गोली है वो फायर हो रही है मिस फायर हो रही है, तो ये टेस्ट करने के लिए टेस्ट सीरीज होती है, तो चेक कर लो आप खुद को। बाकी आप में से कितने सारे लोग किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। हालांकि यहाँ पे मैंने आरटीओ नॉन टेक्निकल दो ही ऑप्शन दिया था क्योंकि ये जीपीएससी के लिए स्पेसिफिक टेस्ट था। कैटेगरी की हम बात करें तो ये आपका कैटेगरी का डाटा है, ये भी आप देख सकते हो। जेंडर की बात करें तो जेंडर इक्वलिटी मैकेनिकल और बाकी जो ब्रांचेज हैं कोर वाली उसमें चलती नहीं है, तो आप देख ही सकते हो क्या हालात हैं। बाकी अब हम बात करें आपके एवरेज मार्क्स की, तो एवरेज मार्क्स हैं आपके 21, बट ये 21 मेरे हिसाब से एवरेज नहीं है, बिलो एवरेज है, क्योंकि क्वेश्चन का जो लेवल था वो बहुत ही लोअर लेवल का था, आप सभी को करना चाहिए था। इजी क्वेश्चन बनाया हुआ था, बट ऐसा नहीं है कि एग्जाम में इससे टफ आएगा। ऐसे ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस एग्जाम्स में आपके पूछे जाते हैं। तो अगर इस लेवल के क्वेश्चंस आपने किए हैं तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स आएंगे। यहाँ पे कुछ हम डिस्कस कर लेते हैं कि किस रेंज को किस कैटेगरी में मैंने रखा है। तो एग्जैक्टली थर्टी मार्क्स कितने लोगों के हैं, थ्री लोगों के। ऐसा नहीं कि ये लोग बाद में टेस्ट सीरीज सबमिट किया, आपने आपको मैंने दिखाया था, वहाँ पे टाइम भी मेंशन किया था, फिर से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये लोगों ने इन टाइम अपना टेस्ट सबमिट किया हुआ है, ये यहाँ पे टाइम मेंशन किया गया, सारे लोगों ने इन टाइम सबमिट किया हुआ है। भैया मतलब कितना अच्छा करते हैं, देखो कुछ लोग तो बहुत ही खतरनाक है यार, इनका 11 मिनट में सबमिट हो गया टेस्ट, इनका 16 मिनट में हो गया। तो पता नहीं आप लोगों ने सारा पढ़ लिया है, जो भी रीजन हो, उम्मीद करता हूँ कि चीटिंग तो नहीं करते। वैसे चीटिंग करके भी आदमी इतना जल्दी सबमिट कर नहीं सकता है, अगर जो पढ़ा नहीं रहेगा वो ढूंढ ही नहीं पाएगा कि ये वाला टॉपिक कहाँ पे है, कहाँ से है। बाकी 29 मार्क्स पे आप देखो, 29 मार्क्स पे 18 लोग हैं और 27 टू 28 के बीच 58 लोग हैं, 56 26 के बीच 80 लोग हैं। मतलब पेपर सिंपल है तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने स्कोर किया, बहुत अच्छा स्कोर किया है। ये देख के अच्छा भी लग रहा है कि आप लोगों ने रिवाइज किया हुआ चीज़ों को ढंग से, क्योंकि कुछ क्वेश्चन तो मैं नया ऐड करता ही हूँ हर टेस्ट सीरीज में। हालांकि इस टेस्ट सीरीज में कुछ रिपीटेड क्वेश्चन था, उसका रीजन भी था रिपीटेड क्वेश्चन देने का, ये था कि मैं देखना चाह रहा था कि आप जो पीछे के टॉपिक्स हैं उनको रिवाइज कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, जो टेस्ट सीरीज ऑलरेडी हुई है उनके क्वेश्चन रिवाइज कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। तो कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्टली मैंने पिछले टेस्ट सीरीज से रिपीट किया हुआ था, ये देखने के लिए कितने लोग इसको गलत कर रहे हैं, कितने लोग सही कर रहे हैं। बाकी ये जो मैंने आपको दिखाया उसी का चार्ट है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो भैया तो इसको सब्सक्राइब कर सकते हो आप, ऐसी वीडियो आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। और ये Telegram चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए, जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ उसकी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिलती है। इसके अलावा भी कुछ ज्ञान की बातें, कुछ दिल की बातें चलती रहती हैं। ये ग्रुप है, ज्ञान और दिल की बातें सारी यहीं पे चलती हैं। आप लोगों की ज़्यादा चलती हैं, मेरा थोड़ा कम्युनिकेशन कम हो कम हो रहा है टाइम की वजह से। बाकी ये सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, यहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। चलिए, ये तो हुई आपकी फॉर्मेलिटी वाली बातें। अब मेन बात जो सोल्यूशन है उसको डिस्कस करते हैं।
Educating today for better tomorrow.
जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, किसी का गलत नहीं होना चाहिए था। अब क्यों गलत हुआ है, या तो जो नए नए पास आउट हुए हैं वो लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे होंगे, उन लोगों ने दिया होगा, उनका गलत होना चाहिए जिन्होंने स्टार्ट किया है जस्ट। अगर आप पहले से मुझे फॉलो कर रहे हो और पढ़ रहे हो, खुद से भी पढ़ रहे हो, तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए था। सिंपल पूछा गया था कि ये चैप्टर किससे रिलेटेड है, जीएमवीआर की बात हम कर रहे हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, who is considered as the passenger. ये डिफिनीशन है आपका। कोई भी आप एक्ट या रूल खोलोगे तो उसका जो सेकेंड अगर एक्ट है तो सेक्शन हम कहेंगे, अगर रूल है सीएमवीआर हो या जीएमवीआर हो या कोई और रूल हो तो उसका जो रूल सेकेंड है वहां पे डिफिनीशन दिया गया रहता है। फर्स्ट सेक्शन या रूल में क्या दिया गया है कि पर्टिकुलर इसको हम कहेंगे कि ये रूल है, ये एक्ट है, उसका नॉमेनक्लेचर होता है, सेकेंड में डिफिनीशन होता है।
तो डिफिनीशन में मेंशन किया गया है कि किसे हम एज अ पैसेंजर कंसीडर करेंगे। तो कोई भी आदमी जो पब्लिक सर्विस व्हीकल में ट्रेवल कर रहा है except then the driver, conductor या फिर जो भी अटेंडेंट अलाउड है वहां पे व्हीकल में, उसको छोड़ के बाकी सारे लोगों को हम एज अ पैसेंजर कंसीडर करेंगे। सिंपल चीज थी, ये आप सभी को पता होनी चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, sleeper designated omni bus in the category. Sleeper designated omni bus किस कैटेगरी में आती है? तो देखिए, जैसे ही आप ये खोलोगे ना कॉन्ट्रैक्ट कैरेज, जहां पे स्लीपर डेजिग्नेटेड ओमनी बस का डिफिनीशन दिया गया है, वहां पे स्टार्ट ही हुआ होगा कि vehicle that is contract carriage. Contract carriage मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट आती है, चाहे डिस्टेंस के हिसाब से उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो, चाहे फेयर या रेंट के हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि आप इतना दूर आपको लेके जाना है या फिर इतना किलोमीटर लेके जाना है, पर किलोमीटर का ये रेट है, जिस हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट कैरेज। जो लोग नए हैं उनके लिए मैं बता देता हूं कि स्टेज कैरेज और कॉन्ट्रैक्ट कैरेज में ये डिफरेंस होता है। जैसे कोई बस आ रही है जोधपुर से, वो जा रही है अहमदाबाद, तो उस बस का फिक्स होगा, स्लीपर बस है, सोने की व्यवस्था है वहां पे या बैठने की व्यवस्था भी होती है उसमें, दोनों होते हैं, स्लीपर भी होते हैं, बैठने की भी होती है। तो जो कॉन्ट्रैक्ट कैरेज होते हैं बेसिकली उनको बताया गया रहता है कि आपका स्टॉपेज यहां यहां पे है, उस स्टॉपेज के अलावा कहीं पे भी अगर ये किसी सवारी को, किसी पैसेंजर को लेते हैं तो वो इलीगल है, ठीक है, वो नहीं ले सकते। स्टेज कैरेज बेसिकली क्या होती है, स्टेज कैरेज व्हीकल वो व्हीकल होती हैं जहां पे व्हीकल जो होती है पर्टिकुलर डिस्टेंस फिक्स होता है दो प्लेस के बीच में, कहीं कि यहां से यहां तक ये चलती है। जैसे मान लीजिए कोई गाड़ी है वो चल रही है अहमदाबाद से इन बिटवीन नडियाड या कहीं पे जा रही है, तो उसके बीच में वो कहीं पे भी किसी को उतार सकती है, कहीं पे भी किसी को चढ़ा सकती है, उसे हम कहते हैं स्टेज कैरेज, ठीक है। तो स्टेज कैरेज वाला काम कॉन्ट्रैक्ट कैरेज नहीं कर सकती, नहीं तो बेचारा इनका तो बिजनेस ही मर जाएगा ना, ये लोग जाते रहेंगे, बीच बीच में बिठाते रहेंगे। तो समझ में आ गया होगा आपको दोनों का डिफरेंस क्या है बेसिकली। और स्लीपर डिजिग्नेटेड आप देखोगे तो जो कॉन्ट्रैक्ट कैरेज होती हैं उसी में स्लीपर की व्यवस्था होती है, डिफिनीशन के हिसाब से भी उसी में होना चाहिए, ठीक है। और स्टेज कैरेज में ऐसी व्यवस्था नहीं होती है, बस बैठने की होती है। What is the function of appellate authority? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कॉमन सेंस का भी क्वेश्चन है। अगर थोड़ा सा भी आपने एक्ट एंड रूल के बारे में पढ़ा है तो ये क्वेश्चन बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए था। ये 70 लोग भैया आप मतलब कौन से ग्रह से उतरे हैं, सीधा अभी उतरे होंगे या तो हाँ इसमें कुछ लोग जरूर होंगे, मैं मजाक नहीं बना रहा हूं, कुछ लोग ऐसे जरूर हैं जो अभी अभी तैयारी स्टार्ट किए हैं, क्योंकि काफी सारे ऐसे लोग हैं जो नए हैं, जो आरटीओ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। उनका मुझे मैसेज आता है कि अभी वो जस्ट पास आउट हो रहे हैं, करंट सेमेस्टर में हैं या जस्ट पास आउट हुए, एट सेमेस्टर में थे अभी, या अभी सेवेंथ में है बट प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं। तो अगर ऐसे लोगों ने गलतियां किया है तब तो ये टॉलरेबल है। बाकी अगर जो पहले से प्रिपरेशन कर रहा है अगर वो गलती किया तो बिल्कुल टॉलरेबल नहीं है भैया। चुल्लू भर पानी लो और पियो, दिमाग को ठंडा करो और सोचो कि ऐसी गलती क्यों कर रहे हो। तो यहां पे आपका होगा अपील बेसिकली जो अपीलेट अथॉरिटी वो क्या करती है, कोई भी ग्रीवेंसेज हैं आपके उसके रिगार्डिंग वो कंप्लेन को हियर करते हैं। वहां पे आप कंप्लेन कर सकते हो कि लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने मेरा ये नहीं किया, रजिस्टरिंग अथॉरिटी ने ये नहीं किया, जो भी आपकी कंप्लेन है, तो ये बेसिकली आपकी अपील हियर करते हैं। तो option C is correct. Next जो आपका क्वेश्चन है, the state road safety council would hold its meeting. देखिए कुछ लोग कंफ्यूज हैं, पहले काफी लोग पूछते थे मुझसे कि जो काउंसिल होती है और जो अथॉरिटी होती है, रोड सेफ्टी अथॉरिटी आपने नाम सुना होगा और रोड सेफ्टी काउंसिल का नाम आपने सुना होगा, दोनों का नाम आपने सुना होगा। ये दोनों सेम नहीं होती हैं, अलग होती हैं, ध्यान रखना। हालांकि दोनों का जो चेयरमैन होते हैं वो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर होते हैं, सेम होते हैं, बट इन दोनों में डिफरेंस है। इसको कब लाया गया था? इसको लाया गया था 2015 में। बेसिकली ये एनालिसिस करने के लिए कि रोड पे कितने लोगों का एक्सीडेंट हो रहा है, उनको कैसे बचाया जा सकता है, बाकी किस तरीके से रोड एक्सीडेंट को रिड्यूस किया जा सकता है, इस पर्पज के लिए एक हमने रोड सेफ्टी काउंसिल बनाई। बेसिकली आपने रोड सेफ्टी पॉलिसी पढ़ा होगा, उसमें काउंसिल को डिस्कस किया गया है। तो इसकी जो मीटिंग होती है minimum twice in the year होना चाहिए, और जो रोड सेफ्टी अथॉरिटी है वो बिल्कुल डिफरेंट है, दोनों को आप मर्ज मत कर लेना, ठीक है। और इनका टारगेट भी था, जब इनको 2015 में बनाया गया था तो इनका टारगेट था कि 2020 में जितना भी रोड एक्सीडेंट है उसको 50% तक हम रिड्यूस कर देंगे। अब आप देख ही रहे हो 50% तक रिड्यूस हुआ है कि नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। हालांकि अभी का जो डाटा देखोगे उसमें रिडक्शन आपको दिखेगा, बस वो इसलिए दिखेगा क्योंकि कोरोना के वजह से लॉकडाउन हो गया था और जब रोड पे कोई चल ही नहीं रहा था तो एक्सीडेंट डेफिनेटली रिड्यूस होंगे। बट वो इसलिए नहीं हुआ कि इस पॉलिसी ने बहुत ही आउटस्टैंडिंग काम किया है। हालांकि पॉलिसी ने काम किया है, काफ़ी सारे काम हुए हैं, बट 50% का जो टारगेट है वो अचीव नहीं हो पाया। कभी हम डाटा के हिसाब से डिस्कस करेंगे तो ये बात भी करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, GMVR rule prohibited use of the cell phone. ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका रूल है। कई सारे लोग पूछते हैं कि किस टाइप के रूल को हमको ध्यान रखना है, तो देखिए इस टाइप के जो रूल हैं 170 ये, ये कॉमन रूल है जो हर जगह अप्लाई, मतलब हर जगह हर रोड यूजर पे अप्लाई होता है। एक अवेयरनेस का रूल भी है, एक सिक्योरिटी और सेफ्टी का रूल भी है, हर किसी को जानना भी चाहिए, आपकी ड्यूटी भी किस टाइप के रूल के बारे में आप जानो, जो कहता है कि आपको भाई फोन पे या किसी भी कम्युनिकेटिंग डिवाइस पे बात नहीं करना है जब आप व्हीकल को ड्राइव कर रहे हो। तो इसके बारे में इस ये आपका रूल भी याद होना चाहिए 170 ए। कई सारे लोग पूछते हैं कि कौन सा सेक्शन याद करें, कौन सा रूल याद करें, तो उनसे मैं यही कहता हूं कि ये पॉसिबल नहीं होता है। आपको मैसेज में मैं बता दूं कि ये सेक्शन याद कर लो। जब भी मैं टेस्ट सीरीज या फिर MCQ या कोई टॉपिक डिस्कस करता हूं तो बताता हूं कि ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of GUJROSA. इसको भी कुछ लोगों ने गलत किया है, क्यों गलत किया है डोंट नो भाई। गुजरात रोड सेफ्टी अथॉरिटी होता है, ये GUJROSA का शॉर्ट फॉर्म है, आप, आप ये मत देख लेना कि ये इतना बड़ा है। जी यू जी इसका मतलब होता है गुजरात, इस पूरे का मतलब गुजरात हो। आर ओ का मतलब होता है रोड। और जो एक्रोनिम्स बनता है ना वो इस तरीके से बनाया जाता है, ऐसा नहीं कि पहला पहला वर्ड उठा लिए और आप एक्रोनिम्स बना दिए। भाई उस वर्ड से पहले से कुछ एग्जिस्ट करता रहेगा तो आपको अपने एक्रोनिम्स तो चेंज करने पड़ेंगे, तो उस हिसाब से बनाया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, who is the chief executive officer of GUJROSA, ये सबको पता होना चाहिए। जो GUJROSA का सेक्शन 3 है, ये आप रीड करोगे तो यहाँ पे बताया गया है कि किसके पास कौन सा पावर होगा, किसको क्या डिजिग्नेट किया गया है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो मिनिस्टर ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं उनको चेयरमैन बताया गया है, और ये जो चीफ इन्फोर्समेंट, इन्फोर्समेंट ऑफिसर हैं इनको मेंबर सेक्रेटरी बताया गया। इस तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें हैं, इस पे क्वेश्चन भी पूछा गया था आपसे, तो एक बार पढ़ लेना कि किसको क्या डिजिग्नेट किया गया है, मेंबर कौन होता है, चेयरमैन कौन होता है, वाइस चेयरमैन कौन होता है। इस पे ऑलरेडी हमने कई बार डिस्कशन भी किया है, टेस्ट सीरीज में भी मैंने ये क्वेश्चन डाले हुए हैं, तो आप इसको देख लेना, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Next question number 9, validity of the conductor licence of person above the age 50, 50 साल से ऊपर हो गया मतलब 50 साल से ज्यादा हो गया आपका, तो आप 50 या 50 साल से ज्यादा दोनों की बात कर रहे हैं, मतलब ये सिंबल देख लेना, ग्रेटर आर इक्वल टू है, अगर 50 है तो जो वैलिडिटी होगी वो होगी 0-5 ईयर्स की। अगर इससे कम एज है, मतलब आपकी जो एज है that is less than 50, तो इसकी वैलिडिटी होगी 20 ईयर्स की। सिंपल है, ध्यान रखना, मे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। If any officer fail to compile the order of GUJROSA, मैंने भी काफी सारे क्वेश्चन डाले हैं और ये रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, टेस्ट सीरीज के रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, फिर भी कुछ लोगों ने गलत किया है, बिल्कुल नहीं गलत होना चाहिए था क्योंकि ये रिपीटेड हैं, ऑलरेडी इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है। किस सेक्शन से बिलोंग करते हैं ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। जैसे यहाँ पे GUJROSA का सेक्शन देखना आपको, Motor Vehicle Act का नहीं, GUJROSA का सेक्शन 15 देखोगे या 15 का सब सेक्शन 5 देखोगे तो वहां पे ये चीजें मेंशन किया गया है कि अगर कोई ऑफिसर है, अगर वो कंपाइल नहीं कर पाता है गुजरात रोड सेफ्टी अथॉरिटी के ऑर्डर को, तो उसके ऊपर 1 लाख रुपीस की फाइन लगाई जा सकती है। Testing officer for the conductor licence, ये सिंपल क्वेश्चन है, क्यों गलत किया भैया आप don't know. यहाँ पे मेंशन किया गया है of and above the AMVI, AMVI हो सकता है, Motor Vehicle इंस्पेक्टर हो सकता है, असिस्टेंट रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर हो सकता है, कोई भी हो सकता है। करता कौन है that is the different thing. जो हमारा रूल है या जो हमारा एक्ट है उसके हिसाब से अलाउ कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। बिल्कुल ये दोनों हायर अथॉरिटी होते हैं तो AMVI ही करता है जनरली, बट ये दोनों भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका एनी ऑफ the above. इसको कुछ लोगों ने 81 लोगों ने, कुछ लोगों ने नहीं, 81 लोगों ने इसको सही किया है। बिल्कुल ये कर सकते हैं, बट यहाँ पे ध्यान दो, testing officer for conductor licence, यहाँ पे जो ऑप्शन है उसके हिसाब से देना है आपको आंसर, न कि जो आप जानते हो उसके हिसाब से देना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who can add और subtract the section in GUJROSA. Again the repeated question. कोई भी एक्ट एंड रूल हो, अगर उसमें कुछ ऐड या सब्सट्रैक्ट करना है, अगर वो पहले से जो रूल है वो पहले से आपके असेंबली से पास हुआ है तो बिना असेंबली के अप्रूवल के उसमें कुछ भी ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं किया जा सकता। और प्रोसीजर क्या होता है उसका, गुजरात गवर्नमेंट जो होती है कहीं की भी, अब गुजरात की हम बात करें तो गुजरात गवर्नमेंट क्या करेगी, मॉडिफिकेशन करेगी, फिर उसको असेंबली के असेंबली में प्रेजेंट करेगी, पास होगा और वो चेंजेज अप्रूव हो जाएंगे, तो गुजरात गवर्नमेंट कर सकती है। The six UN global road safety week celebrated in, कहां पे आ, कौन से डेट में सेलिब्रेट किया गया था, 70 टू 23। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। और ये तो ऐसा क्वेश्चन है कि अगर आप नॉन टेक्निकल एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां पे भी इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो ये डेट होती है कि कब मनाया गया था, दूसरा ये इंपॉर्टेंट होता है कि इसका थीम क्या है। थीम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, थीम ध्यान रखना। और इस पे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है इस पे, बेसिकली जो road safety, global road safety week celebration है यूएन का और डब्ल्यू एच ओ के कोलैबोरेशन में सेलिब्रेट करते हैं हम हर साल, इसको मैंने डिटेल में बनाया हुआ है। वीडियो आपके इस वीडियो के लास्ट के लिंक कर दूंगा मैं, आप देख लेना वहां से। थीम आपको ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी थीम। कई बार आपसे पूछा जाता है कि इसकी थीम क्या थी। जैसे इस बार की थीम क्या थी, मैंने बताया आप लोगों को, लव थर्टी, मतलब हम ये कह रहे थे कि स्पीड को रिड्यूस कर देना चाहिए ऐसे जगह पे जहां पे पॉपुलेशन है, बेसिकली गलीज में जो गलियां होती हैं उसमें पॉपुलेशन ज्यादा होती है, वहां पे स्पीड को रिड्यूस करके थर्टी कर देना चाहिए। और इससे पहले फिफ्थ की बात करें तो स्पीकअप था, थीम थी। स्पीकअप मतलब कि अपने लीडर्स से कहो, अपने नेताओं से कहो, अपने सरकार से कहो, लोगों को अवेयर करने के लिए था कि कहो भाई रोड सेफ्टी पे ध्यान दें, ये चीजें इंप्लीमेंट करें। इस तरीके से वो करते रहते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है द कंपेन स्लोगन, देखो सेम क्वेश्चन पूछा गया तो लव थर्टी था। अगेन ये रिपीटेड क्वेश्चन है, अब मैंने पहले भी कहा कि काफी सारे क्वेश्चन रिपीटेड थे, इससे पहले पूछे गए थे। Supreme Court committee on road safety had setup, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, 2014 में सेटअप किया गया था। इससे पहले 2012 में एक पीआईएल आई थी कि काफी सारे रोड में एक्सीडेंट हो रहे हैं, गुड समरिटन को लेके भी पीआईएल थी, तो उन सबको देखते हुए उस पर सुनवाई चल रहा था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई कि चलो भैया हम ही देखते हैं कि क्या क्या चेंजेज हो सकते हैं, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर देगी स्टेट गवर्नमेंट को, तो स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से कुछ उसमें तीन पांच करने लगते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल जो बैलेंस होता है वो रहता नहीं, हमेशा फाइट होती रहती है। तो सुप्रीम कोर्ट अगर कोई ऑर्डर देती है, अगर कोई स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं मानती है तो कंट्री का कोर्ट हो जाता है, तो उनको मानना पड़ता है, उनकी मजबूरी होती है। इसीलिए कई सारे जगह पे सेंट्रल गवर्नमेंट अरे सॉरी सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ता है। तो 2014 में सेटअप किया गया था और कंटिन्यूअसली इस पर रिव्यू चलता रहता है, कमेटी भी बदलती रहती है। ऑलरेडी हमने इस पर डिस्कशन भी किया हुआ है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कुछ सुप्रीम कोर्ट को लेके, कब स्टेब्लिश किया गया था, फर्स्ट चेयरमैन कौन थे, जब स्टेब्लिश किया मेंबर कौन थे, सेक्रेटरी कौन थे। और ये मैंने वीडियो, ये पीडीएफ का जो है ये पेज मैंने लिया था जब आपका एमबीआई का एग्जाम होने वाला था ना, उससे दो तीन या फिर एक वीक पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ टेन टू फिफ्टीन मिनट का।
जहां से आपके एमवीआई में two to three question directly पूछे गए थे। जैसे ये भी क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, ये वाला चेंज आया था साई, ये वाला पूछा गया था, ये वाला, या फिर सेक्रेटरी पूछा गया था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो ये आप ध्यान रख लेना। अभी के लिए कौन है, देखिए प्रेजेंट चेयरमैन चेंज हो चुके हैं क्योंकि इनकी तबीयत खराब हो गई थी, और ये जो आपके मेंबर हैं इनकी भी तबीयत खराब हो गई थी, तो ये भी आप मतलब छोड़ दिए, रिजाइन कर दिए, तो इनको भी चेंज करके यहाँ पे रखा गया था। तो ध्यान रखना ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना होता है, जो भी नए नए चेंजेस आते हैं कभी कभी पूछा जाता है, क्योंकि पिछली बार एमवीआई में पूछा गया था ये। Who is not a member of Supreme Court Committee on Road Safety, इस टाइम कौन मेंबर नहीं है, जैसे मैंने आपको पहले स्लाइड दिखाया, ये भाई साहब है बीमार पड़ गए थे इसलिए इन्होंने छोड़ दिया। The electric motor in the hybrid car can also act a generator. कब एक्ट करती है एज ए जनरेटर? जब आप ब्रेक लगाते हो, स्पीड स्लो करते हो, तो मोटर क्या करता है, एज ए जनरेटर वर्क करने लगता है, क्योंकि उस समय आप आपकी जो व्हीकल है विदाउट कंज्यूम एनर्जी रन कर रही होती है, और जो एनर्जी जो एनर्जी रहती है उसके पास काइनेटिक एनर्जी, आप उसको ब्रेक के थ्रू रिड्यूस कर रहे होते हो, तो उस टाइम पे एज ए जनरेटर वर्क करता है और उस काइनेटिक एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और बैटरी उससे चार्ज करता है। ये काफी टाइम पहले से हम लोग पढ़ रहे हैं, आपने बी में इस टाइप के प्रोजेक्ट भी किए होंगे कि जहां पे ब्रेकर आते हैं वहां पे काइनेटिक एनर्जी को कन्वर्ट करके लाइट जला दो, स्ट्रीट लाइट जला दो, या फिर वहां पे जो बम्पर है वहां पे लाइट जला दो ताकि लोगों को पता चले यहाँ पे बम्पर है। इस टाइप की चीजें पहले से करते आ रहे हैं, बट अब ये इंप्लीमेंट हो चुका है। NGT follow which of the following, ये 91% लोगों ने सही किया है, करना भी चाहिए, इससे ज्यादा लोगों को क्या 100% लोगों को करना चाहिए। क्वेश्चन बहुत बार मैंने पूछा है, ऑब्जेक्टिव, टेस्ट सीरीज, MCQ हर जगह मैंने पूछा है। तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस पे ये काम करते हैं, बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, कर कर के मेरा मुंह दर्द करने लगा है, बहुत मैंने बताया NGT के बारे में आप लोगों को। How do the fuel cell generate electricity? Fuel cell basically electricity कैसे जनरेट करता है, सिंपल क्वेश्चन है। फ्यूल सेल होता क्या है, एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल होता है, ठीक है। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल क्या करता है, केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है आपके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो यहां पे क्या होता है कि इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं, जैसे आपको मैंने डिटेल में बताया हुआ है जब फ्यूल सेल व्हीकल हम पढ़ रहे थे, आप सर्च कर लेना fuel cell vehicle Manu academy search करोगे तो वहां पे पूरा मिल जाएगा, ये पूरा जो भी वीडियोस है वो मिल जाएगा। उसमें डिटेल मैंने डिस्कस किया है कि फ्यूल सेल व्हीकल किस तरीके से वर्क करती है, जिसमें मैंने मेंशन किया पानी से चलने वाली कार। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, बेसिकली सेपरेट करते हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन को और यहाँ से एयर सप्लाई कर देते हैं। पहले बेचारा को भ्रम करके हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, फिर बाद में वो क्या करते हैं आउटपुट पे ये ऑक्सीजन सप्लाई करके अगेन हम इसे क्या निकाल देते हैं, वाटर निकाल देते हैं। ये सारा एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। NGT shall have the jurisdiction in which of the following cases? Air बिल्कुल, नेचुरल बिल्कुल, वाटर बिल्कुल। ये पहले अलग अलग एक्ट है ना, एयर के लिए अलग था, वाटर के लिए अलग था, बाद में इसको क्या किया गया, ये सारा जुरिडिक्शन NGT के पास रख दिया गया जब NGT को बनाया गया। तो What do fuel cell emit, fuel cell क्या एमिट करता है, ऑलरेडी मैंने बता दिया, ये आपने देखा है। यहाँ से क्या करते हैं, पहले सेपरेट कर लिया हमने इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, फिर क्या किया हमने कि जब यहाँ पे ये पहुंच गया तो अगेन यहाँ पे हम इसको ऑक्सीजन सप्लाई दे दिया और बेचारा ये कंबाइंड होकर फिर से एच टू ओ बना लिया। तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ हीट आएगी और वाटर आएगा, तो ये बेसिकली एमिट करता है क्या, वाटर। सेपरेट हाइड्रोजन और ऑक्सीजन नहीं आती है। पहले हमने क्या किया, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को सेपरेट किया, बाद में दोनों को मर्ज करके वाटर के फॉर्म में निकाल दिया। पहले सेपरेट करके उनसे अपना काम किया, उनको बेवकूफ बनाया, ठीक है। जैसे मैंने कहा वो वीडियो आप देख लोगे तो सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। What are the duty of driver of motor cab and maxi cab. देखिए इसमें पहले मैंने ये ऑप्शन दिया हुआ था आपको, एग्जैक्टली है क्या, इसको थोड़ा सा समझना। जब आप इनकी ड्यूटीज पढ़ोगे ना, जब आप इनकी ड्यूटीज पढ़ोगे, रूल 16 और 17 पढ़ोगे जीएमवीआर का, तो यहाँ पे 16 में मेंशन किया गया है पब्लिक सर्विस व्हीकल। तो पब्लिक सर्विस व्हीकल में ये सारी चीजें अलाउड नहीं है, आप स्मोक नहीं कर सकते, मतलब व्हीकल को क्लीन करना होता है, बट ये सारी चीजें आपके जो रूल 17 है आपका, जिसमें मोटर कैब और मैक्सी कैब के बारे में बात किया गया, वहां पे मेंशन नहीं है। फिर भी आप कहोगे ये ऑल ऑफ the above क्यों हो गया, जब मैक्सी कैब और मोटर कैब में ये सारी कंडीशन मेंशन नहीं है। मतलब आप ये कहने लग गए कि क्या मैक्सी कैब चला रहा है तो वो ड्रिंक कर सकता है क्या, मतलब गाड़ी को गंदी रख सकता है क्या। इन शॉर्ट कई सारी ड्यूटीज होती हैं, वहां पे दो ड्यूटीज मैं बता रहा हूं। तो ये यहाँ पे मेंशन नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि ये अलाउ है। देखिए पहले ही उन्होंने कह दिया कि अगर पब्लिक सर्विस व्हीकल है तो मैक्सी कैब और जो आपका कैब मोटर कैब होती है, ये दोनों भी पब्लिक सर्विस व्हीकल में आती हैं, चाहे आपका स्टेज कैरेज हो चाहे कॉन्ट्रैक्ट कैरेज हो, दोनों पब्लिक सर्विस व्हीकल में आते हैं। इसलिए जो रूल से 16 है वो ऑलरेडी रिस्ट्रिक्ट कर देता है ड्रिंकिंग को और जो भी है क्लीनिंग, ये सारी चीज़ों को प्रमोट करता है। तो उस हिसाब से रूल 16 और 17 को कंबाइंड कर देते हो आप जब, तो आपका ऑप्शन ये सही हो जाता है। अगर केवल रूल 17 पढ़ोगे तो ये दोनों ऑप्शन वहां पे आपको नहीं मिलेंगे, तो केवल ये वाला सही रहेगा। तो अभी के लिए चूंकि रूल 16 और 17 आपको कंबाइंड करना है, क्योंकि मेंशन किया गया है पब्लिक सर्विस व्हीकल में ये ड्रिंक नहीं कर सकते, ये एक्टिविटी बंद है और ये आप तो आपको करना ही करना है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ऑल है। अगर आपको स्टिल क्लियर नहीं हुआ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, तो एक बार आप रूल 16 17 जीएमवीआर का पढ़ना कि क्या क्या एडिशनल ड्यूटीज होती हैं, तो आपको समझ में आएगा कि क्या क्या ड्यूटीज मेंशन किया गया है। बट एक चीज आप ध्यान रखना कि जो पब्लिक सर्विस व्हीकल रूल 17 रूल 16 में मेंशन किया गया है, पब्लिक सर्विस व्हीकल में सारी व्हीकल आ जाती हैं जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए यूज होती हैं। कंडक्टर लाइसेंस वैलिड इन, कहां पे वैलिड होता है, बेसिकली जिस स्टेट में इश्यू हुआ वहां पे वैलिड होता है। अगर उस स्टेट का किसी के साथ रेसिप्रोकल एग्रीमेंट है तो वहां पे भी वैलिड होता है। रूल 50 मतलब 50 में ये चीजें मेंशन की गई हैं, आप देख लेना, आपके क्लेरिफिकेशन के लिए मैं बता रहा हूं। जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, certificate of the fitness may be issued और रिन्यूड। जो सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस होता है ये Motor Vehicle इंस्पेक्टर का काम होता है, ये रिन्यू कर सकते हैं या इशू कर सकते हैं, या फिर जो एथराइज टेस्टिंग स्टेशन होते हैं वो भी कर सकते हैं। फिटनेस सर्टिफिकेट आपको पता है, बेसिकली ये बताता है कि आपकी व्हीकल फिट है रोड पे चलने के लिए। कई रीजन हो सकते हैं उसके लिए, कुछ टाइम बाद जो आपकी व्हीकल की सर्विस आती है, आपको नहीं करवाया, व्हीकल खराब हो गई, अल्ट्रेशन करवा दिया वो खराब हो गई, व्हीकल आपकी फिट, फिट नहीं है, तो ये दोनों कर सकते हैं। बट ये एक चीज आपको ध्यान रखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पता चलेगा कि अल्ट्रेशन को जो एथराइज टेस्टिंग स्टेशन है वो अप्रूव नहीं कर सकता, अल्ट्रेशन को केवल और केवल Motor Vehicle इंस्पेक्टर ही अप्रूव कर सकता है, क्योंकि इन्हीं के पास अथॉरिटी होती है। अदरवाइज तो प्राइवेट में क्या होगा, कोई भी अल्टर व्हीकल को अप्रूव करने लगा अपने हिसाब से, कोई भी कर देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 24 कहाँ पे दिया गया है ये चीजें आपको दिया गया रूल 50 में, 50 में, वहां पे पढ़ लेना। और सेम जो रूल 56, 53 का 6 है वहां पे मेंशन किया गया है कि अगर आप अपने व्हीकल को अल्टर करते हो, अल्ट्रेशन के बाद भी आपको फिटनेस सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, और अल्ट्रेशन से पहले आपको परमिशन मांगनी पड़ती है कि मैं अपने व्हीकल को अल्टर कराने जा रहा हूं। ये ऑलरेडी इससे पहले मैंने डिस्कस किया हुआ था, एक मॉडिफिकेशन भी आया सी एम वी आर, वहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर एक वीक के अंदर एमवीआई अप्रूव नहीं करता आपके अल्ट्रेशन को, आपके लेटर का जवाब नहीं देता, तो ये मान लो कि वो मॉडिफिकेशन अप्रूव हो गया, आपने अप्रूव कर लिया, बट वेरिफिकेशन के लिए फिर से आपको जाना पड़ेगा Motor Vehicle इंस्पेक्टर की, भैया मैंने ये अल्ट्रेशन किया, बताओ सही है, हमारी व्हीकल फिट है, फिटनेस सर्टिफिकेट दे दो। तो उस केस में आप ये नहीं कहोगे कि अल्टर करके एथराइज टेस्टिंग स्टेशन के पास चले गए और अल्ट्रेशन को अप्रूव करवा लोगे, वो नहीं होगा। उस केस में केवल Motor Vehicle इंस्पेक्टर ही आपके अल्ट्रेशन को वेरीफाई और अप्रूव कर सकता है और फिटनेस सर्टिफिकेट दे सकता है। उस केस में फिटनेस सर्टिफिकेट ये भाई साहब इशू नहीं कर पाएंगे अल्ट्रेशन के केस में कि आपने अपने व्हीकल को अल्टर कर लिया। अगर आपने व्हीकल को अल्टर कर लिया और यहां से वेरीफाई कर लिया, उसके बाद फिटनेस सर्टिफिकेट ये इशू कर सकते हैं, बट वेरिफिकेशन से पहले नहीं। तो कुछ लोग कह रहे थे कि सारा काम प्राइवेट हो जाएगा तो फिर एमवीआई, एमवीआई, आरटीओ क्या करेंगे। देखिए, जो चीजें प्राइवेट हो रही हैं वो पेपर वर्क वाली प्राइवेट हो रही है अभी के लिए। इन फ्यूचर क्या होगा I don't know, but अभी के लिए प्राइवेट जो होंगी वो केवल पेपर वर्क वाली होंगी। कोई भी अगर मान लीजिए एथराइज टेस्टिंग स्टेशन है तो इसके वेरिफिकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? Motor Vehicle इंस्पेक्टर की होती है कि भाई देख के आओ कि जो टेस्टिंग स्टेशन है वो अपना काम प्रॉपर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, जो प्रोटोकॉल है उसको फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, जो वहां पे इक्विपमेंट है वो है या नहीं है, जो जितने लोगों को वहां पे सर्विस पे रखना है उनकी क्वालिफिकेशन, ये सारी चेक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास होती है? Motor Vehicle इंस्पेक्टर के पास होती है। The side windows glasses of the vehicle must have the minimum visibility, ये आपको पता ही है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, जेड और जेड प्लस सिक्योरिटी वालों को छोड़ के बाकी किसी को अलाउ नहीं होता है। उनको भी अलाउ करने के लिए पहले गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा। तो ये जो साइड विंडो है यहाँ पे 50% विजिबिलिटी होना चाहिए, मतलब टिल्टेड होना चाहिए, और ये जो फ्रंट पे विंड स्क्रीन और बैक साइड में जो होती है यहाँ पे 70% होना चाहिए। ये मिनिमम है, 70% मिनिमम है, इससे कम नहीं कर सकते आप। आप चाहो तो 80 कर सकते हो, 90 कर सकते हो, 100 कर सकते हो, बट जैसे विजिबिलिटी आप बढ़ाते जाओगे उसकी स्ट्रेंथ कम होती जाती है। तो टिल्ट तो आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि उससे क्या होती है, व्हीकल की जो ग्लासेज होते हैं उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। तो यहाँ पे अभी के लिए साइड की बात कर रहे हैं तो साइड की कितना होता है आपका 50% होता है। क्वेश्चन है which of the following statement is not true, कौन ट्रू नहीं है। Permit of the vehicle not be transferable, ये बिल्कुल गलत बात है। व्हीकल की जो परमिट होती है उसको आप ट्रांसफर भी कर सकते हो, उसको आप एक्सचेंज भी कर सकते हो किसी और के साथ। जिस भी आदमी के साथ आपका अंडरस्टैंडिंग है उसको ट्रांसफर कर सकते हो। जिस व्हीकल का आपने परमिट लिया है किसी और व्हीकल से सिमिलर व्हीकल के साथ एक्सचेंज करना चाह रहे हो तो एक्सचेंज भी कर सकते हो। तो ये बिल्कुल गलत बात है, बाकी सारी चीजें यहाँ पे सही हैं। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये ऑप्शन आपका सही है। A passenger in the stage carriage can carry free luggage, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा गया था, वहीं से मैंने भी ये क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन, मतलब आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। जो लोग अभी अभी तैयारी में आए हैं उनको भी पता चलेगा। तो ये बेसिकली मेंशन किया गया है आपके रूल 118 के सब क्लॉज 3 में 25 केजी तक वो कैरी कर सकते हैं फ्री में। A child in between the 5 year, किसको पैसेंजर आप जब काउंट करते हो तो किसको हाफ काउंट करोगे, किसको फुल काउंट करोगे, किसको काउंट नहीं करोगे। तो अगर कोई बच्चा है 5 साल का कम तो उसको नहीं काउंट करेंगे, 5 साल से 5 ईयर टू 12 ईयर के बीच में है तो वो काउंट होगा हाफ, ठीक है, इससे ऊपर का है तो फुल काउंट होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, maximum person allowed in the heavy goods carriage vehicle, maximum person कितने अलाउड हैं? आपको पता है कि जो गुड्स कैरेज व्हीकल होती हैं उसमें पैसेंजर अलाउ नहीं होते हैं। कभी भी गुड्स कैरेज व्हीकल में आप किसी आदमी को लेके नहीं जा सकते हो। हाँ, वहां पे अटेंडेंट हो सकता है, बेसिकली जो परमिटेबल परमिसिबल है, जैसे कि अगर हैवी है तो 5 होगा, मीडियम वाले के पास सॉरी हैवी के पास 7 होते हैं, मीडियम वाले के पास आई थिंक सो 5 होते हैं। इस तरीके से जितना गवर्नमेंट ने परमिट कर रखा है उतने लोग ही जा सकते हैं, उससे ज़्यादा वहाँ पे नहीं जा सकते। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका 30 का ऑप्शन होगा आपका सी। आप देख सकते हो जो आपका रूल 112 का सब क्लॉज 1 में जो 5 नंबर का पॉइंट है उसी तरीके से यहाँ पे मैं बताना भूल गया, ये भी आप देख सकते हो रूल जो आपका है 119 के सब क्लॉज 1 में ये सारी चीज़ें मेंशन किया गया है। तो ये रूल भी, कुछ रूल्स भी इंपॉर्टेंट है, जैसे ये वाला रूल आपका इंपॉर्टेंट है 119 वाला, उसी तरीके से 112 वाला रूल भी इंपॉर्टेंट है। अगर इसका रूल नंबर भी आप याद रखो तो अच्छी बात है, मे भी पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, बट चांसेस कम होते हैं कि बहुत डीपली रूल या सब रूल या सेक्शन या सब सेक्शन पूछा जाए, उससे रिलेटेड चीजें ही पूछी जाएंगी या कॉमन अंडरस्टैंडिंग की चीजें पूछी जाएंगी। चलिए, तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.